हाँ जी दोस्तों, देखिए शादियों का सीज़न शुरू हो, होने वाला है। अब शादियों का जो खाना होता है ना, आह उसका जवाब नहीं है। मैं खुद ठूंस चुका हूँ, वह चार चार प्लेट में ठूंस लेता हूँ। तो आज हम उस शादियों वाले में से एक सब्जी बनाने वाले हैं जो होती है Mix Veg. वो बराबर आपको शादी वाला टेस्ट देगा, जो फ्लेवर आता है वो वो सब बहुत अच्छी Recipe है और झटपट से बन जाएगी। घर पे ही शादी ब्याह का मज़ा आप ले पाएंगे। तो वीडियो में बने रहिएगा। चलिए बनाते हैं। एक पैन लेना है आपको, पैन में आपको डाल देना है दो चम्मच ऑयल। साथ ही साथ आपको इसमें ऐड कर देना है दो प्याज स्लाइस में कट किए हुए, दो टमाटर ये भी स्लाइस में कट किए हुए आपको डाल देना है। इन्हें आपको एक मिनट तक टोस्ट कर लेना है, पका लेना है, ठीक है। अब एक मिनट के बाद आपको इसमें डाल देना है तीन हरी इलायची। उसके बाद आप इसमें एक दालचीनी का टुकड़ा आधा इंच का डाल दीजिएगा। अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ी इलायची। उसके बाद आपको डालना है अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। साथ ही साथ हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। अब हम थोड़ा पानी ऐड कर देंगे और पानी ऐड करने के बाद आपको इसको पकाना है लगभग पाँच से छः मिनट तक। उसके बाद आपको ठंडा कर लेना है, इसको पूरी तरह ठंडा कर लीजिएगा और इसको मिक्सर जार में इसका एक पेस्ट सा बना लेना है आपको, एकदम बारीक सा पेस्ट बना लीजिएगा ठंडा करने के बाद, ठीक है। अब हम आ, कुकर ले लेंगे या कढ़ाई जो भी आपके पास है ले लीजिएगा। एक लीटर पानी इसमें डाल देना है। इसमें मीडियम साइज़ में कट की हुई गोभी, जो फूल गोभी आती है वो डाल दीजिएगा, लगभग डेढ़ सौ ग्राम मैंने डाला है। उसके बाद आपको इसमें डाल देना है गाजर, ये भी लगभग 100 ग्राम है, ऐसे क्यूब्स में कट किए हुए, और 100 ग्राम आपको मटर डाल देने हैं। आपके पास और कोई भी बीन्स वगैरह सब्जी है वो भी डाल सकते हैं। नमक डाल देंगे इसमें और इसको ढक के बॉईल कर लेना है। 90% बॉईल करना है, मतलब 90% ये पक जाना चाहिए, इतना बॉईल करना है। उसके बाद आपको इसमें से छान के एक बार ठंडे पानी में डाल देना है ताकि जो इसकी कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए, ठीक है। इसमें से निकाल लीजिएगा इसको। फिर सेम कढ़ाई कुकर को या कढ़ाई को मैंने धो लिया, आपके पास दूसरा है तो यूज़ कर लीजिएगा। तीन चम्मच ऑयल, और ये देखिए मैंने इसमें शिमला मिर्च एक्स्ट्रा ऐड कर दी है क्योंकि शिमला मिर्च को वॉश कर वॉश करने के लिए बोल रहा हूँ, बॉईल करने की ज़रूरत नहीं थी, तो एक शिमला मिर्च क्यूब्स में कट किए हुए मैंने इसमें डाल दिए। इसको आपको लगभग दो से तीन मिनट पका लेना है ताकि सब्जियों की स्मेल है वो थोड़ी कम हो जाए। अब हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे लगभग एक चम्मच, साथ ही साथ हल्दी पाउडर एक चौथाई चम्मच। उसके बाद आपको गरम मसाला पाउडर एक चम्मच डाल देना है। उसके बाद हम धनिया पाउडर एक चम्मच डाल देंगे। नमक डाल देना है आपको स्वाद के अनुसार, और इसको थोड़ी देर पका लीजिएगा ताकि मसाले भी पक जाएं। लगभग दो मिनट तक आपको इसको पका लेना है ताकि मसाले और सब्जियां अच्छी तरह पक जाएं, ठीक है। अब आपको क्या करना है, जो हमने पेस्ट बनाया था वो आपको सारा इसमें डाल देना है, ठीक है। और थोड़ा पानी भी हम डाल देंगे इसमें ताकि बैलेंस बन जाए। और बस इसको आपको थोड़ी देर के लिए बस मिला लेना है क्योंकि सब्जियां तो पकी हुई हैं। एक से दो मिनट तक आपको मिलाते हुए पकाना है। ये देखिए ये अब हो चुका है। अब लास्ट में इसमें पनीर डालेंगे, 200 ग्राम पनीर डाला है। आप चाहें तो फ्राई करके भी डाल सकते हैं, ऐसे भी डाल सकते हैं। मुझे ऐसे पसंद है, मैंने इसलिए डाल दिया। अब सारी चीज़ें तो पकी हुई हैं, बट पनीर डालने के बाद दो मिनट तक ढक के पक, पका लीजिएगा ताकि पनीर में भी थोड़ा बहुत फ्लेवर चला जाए। हमारी जो Mix Veg है वो बनके तैयार है, बिल्कुल शादियों जैसा टेस्ट आएगा।
एकदम मस्त Recipe है। लास्ट में आपको क्या करना है, जब ये पक जाए थोड़ी सी कसूरी मेथी और घर में जो ऊपर की मलाई आती है ना वो डाल दीजिएगा, या बाहर से भी डाल सकते हैं, दो से तीन चम्मच या ज़्यादा भी डाल सकते हैं। बस इसे आपको ऐसे अच्छी तरह मिला लेना है और लीजिए हमारी Mix Veg बनके तैयार हो चुकी है। इंजॉय कीजिए और शादी का मज़ा घर पे लीजिए। देखिए घर पे शादी का मतलब करवा तो नहीं सकते, लेकिन खाना खा सकते हैं शादी का, तो ज़रूर खाइएगा। अभी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। Thank you so much watching, कल फिर मिलता हूँ।